The shell company which has been created is something which is a masterstroke by Israel. Israel has decided very clearly that Hamas is primary focus which I must maintain.
Israel युद्ध पर Indian Army का पहला रिएक्शन आ गया है। इजरायल ने जो लेबनान पर पेजर हमला किया था वो इजरायल का एक मास्टरस्ट्रोक था। ये कहना है भारतीय सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी का, जो एक कार्यक्रम के दौरान इजरायल की खूब तारीफ करते नजर आए। गौर करने वाली बात है कि इस वक्त इजरायल हमास, हिजबुल्लाह और ईरान को एक साथ पीट रहा है और इसी बीच पहली बार Indian Army की तरफ से एक बयान आ गया है। इजरायल युद्ध को लेकर Indian Army का क्या कहना है, जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मेरा नाम है वैभव, आप देख रहे हैं Zee Switch. बीते कुछ दिनों में इजरायल ने अपना फोकस गाजा से हटाकर लेबनान पर केंद्रित कर दिया है। शुरू में उन्होंने यहां हिजबुल्लाह के टॉप कमांडरों को निशाना बनाया, फिर ग्रुप के प्रमुख हसन नसरल्लाह को मार दिया गया। हिजबुल्लाह के नेटवर्क को तमाम करने के लिए जो इजरायल ने सबसे शातिर टेक्निक अपनाई वो पेजर ब्लास्ट की थी। पिछले महीने यानी 17 सितंबर को लेबनान में धड़ाधड़ पेजर डिवाइसेस में धमाके हुए थे। वहीं अगले ही दिन 18 सितंबर को पेजर्स के साथ साथ वॉकी टॉकी और हैंड हेल्ड रेडियोज में भी ब्लास्ट होने लगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इन धमाकों में 40 लोग मारे गए थे और 3000 से ज़्यादा लोग घायल हुए थे। बता दें कि Indian army chief general Upendra Dwivedi ने इजरायल के इसी हमले और इसी रणनीति की तारीफ की है। सेना प्रमुख ने बताया कि ऐसी योजना बनाने में सालों की तैयारी लग जाती है और इजरायल ने इस बार कुछ अलग करके दिखाया है। उन्होंने ये भी बताया कि कैसे इजरायल ने अपने इस प्लान को समय देकर और चालाकी से अंजाम तक पहुंचाया था और एग्जीक्यूट किया था। इजरायल के प्लान को डिकोड करते हुए सेना प्रमुख ने कहा कि इजरायल ने हिजबुल्लाह के नेताओं को निशाना बनाने के लिए एक फर्जी कंपनी का सहारा लिया था। हंगरी की एक कंपनी ने ताइवान की कंपनी का नाम लेकर, ब्रांड लेकर इस्तेमाल करके पेजर तैयार किए थे। बाद में हंगरी की कंपनी ने इन पेजर्स को हिजबुल्लाह को सप्लाई करना शुरू कर दिया। आर्मी चीफ ने कहा कि जिस तरह इजरायल ने सूझबूझ के साथ इन शेल कंपनी यानी फर्जी कंपनियों को खड़ा किया है, वो इजरायल का मास्टरस्ट्रोक था। आगे अपनी बात को समझाते हुए सेना प्रमुख ने कहा कि आप जिस दिन से लड़ना शुरू कर देते हैं, युद्ध उस समय शुरू नहीं होता, युद्ध उस समय शुरू होता है जब आप इसकी योजना बनाना शुरू करते हैं। यही सबसे बड़ी बात है। दरअसल जनरल द्विवेदी ने चाणक्य डिफेंस डायलॉग में शिरकत करते हुए इस पूरे मामले पर अपने बयान दिए थे। जब उनसे लेबनान में पेजर ब्लास्ट हमले के बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने इजरायल के बारे में ये कहा।
And if you see the pager, what you're talking about, it's a Taiwan company being supplied to Hungarian company, Hungarian company thereafter giving it to them. The shell company which has been created is something which is a masterstroke by Israelis. And for that, it requires years and years of preparation. So it means they were prepared for it. And that is what it counts, that the war does not start the way you start fighting.
It starts the day you start planning.
अब गौर करने वाली बात यह भी है कि जिस पेजर हमले की सेना प्रमुख तारीफ कर रहे हैं और इजरायल की वाहवाही कर रहे हैं, इजरायल उस हमले की जिम्मेदारी ही नहीं लेता है। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक जब 18 सितंबर को यह हमला हुआ था, पेजर हमला हुआ था, तो लेबनान की सरकार ने सीधे सीधे इजरायल को इस हमले के लिए जिम्मेदार ठहराया था। इस हमले के पीछे इजरायल की खुफिया एजेंसी मोसाद का हाथ बताया जा रहा था। हालांकि सबसे शातिर अटैक की इजरायल ने जिम्मेदारी ही नहीं ली है। वहीं इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने इस दौरान अपने मंत्रियों को कोई भी इंटरव्यू देने से भी मना कर दिया था। अब कहे ना कहे भी कोई शक की बात नहीं है कि हिजबुल्लाह को टारगेट करते हुए ये पेजर अटैक इजरायल नहीं करवाया था। वो जिम्मेदारी ले या ना ले, इस हमले में सबसे ज़्यादा फायदा इजरायल को ही हुआ था, तो ये हमले उन्होंने करवाए होंगे। पेजर अटैक के अलावा आर्मी चीफ ने इजरायल की पीठ थपथपाते हुए उनके डेडिकेशन की भी तारीफ की है। उन्होंने कहा कि इजरायल का पहला टारगेट हमास था और पहले हमास के खात्मे पर ही ध्यान दिया गया और अब हिजबुल्लाह की तरफ उन्होंने अपना रुख किया है।
Israel has decided very clearly that Hamas is primary focus which I must maintain. He has completely firstly wiped out the Hamas opposition. Thereafter he said, okay, let me see on the other side.
Israel और भारत की दोस्ती किसी से छुपी नहीं है। दोनों देशों के बीच कई हथियारों की डील, खास तौर पर ड्रोन की डीलों को लेकर चर्चा चल रही है। सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी के मुख से अगर आज इजरायल की तारीफ निकलती है तो कहीं ना कहीं इसके पीछे दोनों देशों की दोस्ती और डील का इतिहास भी है। एक देश जो जंग लड़ रहा है, सेना प्रमुख ने Indian Army का पक्ष रखते हुए उसकी तारीफ की है। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, यह हमें नीचे कमेंट्स में बताएं। मेरा नाम है वैभव, देखते रहिए Zee Switch.